यह खबर भिवानी से खरीफ शेजन सुरू होते ही भिवानी की नई अनाजमंडी में फसलों की सरकारी खरीद एक अक्टूबर से शुरू हो चुकी है वहीं मार्केट का मेटी सुपरवाइजर योगेश कुमार ने जनकारी देते हुए बताया कि एक अक्टूबर से फसल के ल लाइट के लिए रेड़ जमीदार को ठरने के लिए गेट पास के लिए हमने पूरी स्वीदा जितनी हम दे सकते हैं जमीदार भाई को उच्छ मेरी एक सभी जमीदारों से पराखना है कि वह अपना बाजरा प्रा सुका के सुका के पिर मंडी के लिए के आएं ताकि उसको में कोई बात आउत पर ने हो और किसी प्रकार की कोई प्रियशा नहीं जमीदार के साथ आती है तो हमारे शुक्ती साथ उपायों कि मोड리 बिवानी, एस नीम साब भी मानी, और हमारे डीम नीम साब जड़ी में बनगे भी तो, जड़ी में साब सारी निगरानी में उमनेट चल रही है अगर बाव अगर डाउन आता है तो कपास भी MSP के खरीदेने का करिए करवा कि उठान बड़ा अच्छी परकार से अब की बार चल रहा है तो लगबग 20,000 के लगबग उठान भी हो चुक्या है साथ की साथ उठान हो रहा है साथ की साथ बारगाना मिल रहा है आप मंडी में किसी भी आर्ट यो कोई प्रेसा नहीं आपकी बार नहीं आ रही है किसी प्रकार की किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं कपास की बात अगर की जाए तो एक छोटा रेसा होता है 27 अम्म में एक लंबा रेसा होता है 28 अम्म में होता है ठीक है सरकार में सारी जो निर्दार पचले हैं जो विज्व रेट विज्व प्राइज लगा रखें सरकार में में इस विज्ट उसके उपर एक एकड़ाना करिए